नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल हिंदी साहित्य सरिता में। दोस्तों, हमारे हिंदुस्तान में हिंदी भाषा का क्या महत्व है ये आप लोग बहुत अच्छे से समझते हैं और उसी हिंदी को चार चांद लगाते हैं हमारे हिंदी के साहित्यकार। तो उन्हीं साहित्यकारों की श्रेणी में आज हम लोग देखेंगेसुरेंद्र वर्मा जी की कृतियाँ और उनकी कृतियों को प्रकाशन वर्ष के क्रमानुसार याद करने की सिंपल सी ट्रिक। तो सुरेंद्र वर्मा जी का जन्म सात सितंबर उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी झांसी में हुआ था और इन्होंने भाषा विज्ञान से एमए किया था। दोस्तों, हिंदी से रिलेटेड कोई भी एग्ज़ाम हो उसमें सुरेंद्र वर्मा जी की कृतियाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका निभाती हैं। इनका लिखा गया एक उपन्यास मुझे चांद चाहिए, ये कई बार विभिन्न परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। कभी इसका प्रकाशन वर्ष पूछ लिया जाता है तो कभी इसकी विधा। तो सुरेंद्र वर्मा जी के और भी उपन्यास हैं। तो इनका पहला उपन्यास अंधेरे से परे यह उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में प्रकाशित हुआ और मुझे चांद चाहिए यह उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में प्रकाशित हुआ दोस्तों, और इस पर इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में प्रदान किया गया। इनका नेक्स्ट उपन्यास है मुर्दों के लिए गुलदस्ता, यह उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में प्रकाशित हुआ। सुरेंद्र अंधेरे से डरे चांद चाहिए मुर्दों के लिए, इस एक पंक्ति से दोस्तों हम लोग इनके उपन्यासों को प्रकाशन वर्ष के क्रमानुसार याद रख सकते हैं। अगर आप लोग इस एक लाइन को दो तीन बार रिपीट कर लेंगे तो इससे आप लोगों को इसका राइटर भी याद रहेगा और इनका क्रम भी याद रहेगा, जो कि नेट, टीजीटी, पीजीटी इत्यादि एग्ज़ामों के लिए, उन सभी एग्ज़ामों के लिए जिनमें हिंदी आती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होगा। तो एक दो बार हम लोग इस लाइन को और रिपीट कर लेते हैं दोस्तों। सुरेंद्र अंधेरे से डरे चांद चाहिए मुर्दों के लिए, सुरेंद्र से हो जाएगा इनका नाम, जिससे हमें याद रहेगा कि ये सुरेंद्र वर्मा जी के उपन्यास हैं। और अंधेरे से डरे से हो जाएगा जैसे अंधेरे से परे इनका उपन्यास है, जो पहला उपन्यास है इनका, वही मैंने यहाँ पे अंधेरे से डरे लिखा है। चांद चाहिए से याद रखेंगे मुझे चांद चाहिए, और मुर्दों के लिए से याद रहेगा मुर्दों के लिए गुलदस्ता। की कहानियाँ हैं प्यार की बातें और कितना सुंदर जोड़ा। इनका व्यंग है जहाँ बारिश ना हो। सुरेंद्र वर्मा जी की एक एकांकी है नींद क्यों रात भर नहीं आती। सुरेंद्र वर्मा जी ने अनेक नाटक लिखे और इनके सारे नाटक बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं एग्ज़ाम की दृष्टि से। सुरेंद्र वर्मा जी का पहला नाटक द्रौपदी ये उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुआ और यह नाटक इनका महाभारत कालीन द्रौपदी का जो मिथकीय रूप है उसी पर आधारित है। नेक्स्ट है इनका सेतुबंधु, यह उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में यह भी प्रकाशित हुआ और यह संस्कृत भाषा के वाकाटक नरेश प्रवरसेन द्वितीय कृत सेतुबंध पर आधारित नाटक है। अगला नाटक इनका नायक, खलनायक और विदूषक, यह भी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में ही प्रकाशित हुआ। यह नाटक शकुंतला और दुष्यंत के आचरण पर आधारित है। अगला नाटक सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक, जो कि 1975 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। इसमें नारित्व की सार्थकता की तलाश की गई है। अगला नाटक आठवां सर्ग उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुआ। यह नाटक कालिदास के कुमार संभव महाकाव्य के आठवें सर्ग पर आधारित है। अगला नाटक इनका छोटे सैयद, बड़े सैयद, यह उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ और यह नाटक मुगल सम्राट मोहम्मद शाह के समय का यथार्थ चित्रण प्रस्तुत करता है। नेक्स्ट नाटक इनका एक दूनी एक, यह उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ। इनका शकुंतला की अंगूठी नाटक 1990 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। यह अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक पर आधारित है इनका। नेक्स्ट नाटक है इनका कैद हयात, यह उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में प्रकाशित हुआ और इस नाटक में मिर्जा गालिब के जीवन का चित्रण किया गया है। जो सुरेंद्र वर्मा जी का नाटक आठवां सर्ग था, वह पहली बार हत्या शीर्षक से कथा पत्रिका में प्रकाशित हुआ था। सुरेंद्र वर्मा जी का छोटे सैयद बड़े सैयद नामक नाटक पहले हसन अली हुसैन अली नाम से प्रकाशित हुआ था।
दोस्तों, अब हम लोग देखेंगे सुरेंद्र जी के नाटकों को प्रकाशन वर्ष के क्रमानुसार याद करने की बहुत ही इजी सी ट्रिक, जिसकी सहायता से आप लोग इनके नाटकों को अपने एग्ज़ाम में क्रम से लगा सकते हैं और इनकी रचनाओं को भी याद रख सकते हैं। तो इनके नाटकों की ट्रिक है सुरेंद्र द्रौपदी से नायक सूर्य आठ छोटे सैयद एक दून में शकुंतला को कैद किए। एक बार फिर रिपीट करेंगे, सुरेंद्र द्रौपदी से नायक सूर्य आठ छोटे सैयद एक दून में शकुंतला को कैद किए।
दोस्तों, इस ट्रिक को आप लोग अगर तीन से चार बार रिपीट करेंगे तो ये आप लोगों को इजीली याद हो जाएगी। चलिए अब हम लोग इसे एक्सप्लेन करके देख लेते हैं। तो सुरेंद्र से हो जाएगा सुरेंद्र, लेखक का नाम, जिसने इन, इन सारे नाटकों की रचना की है। और इनका नाम हमने अपनी ट्रिक में इसलिए ऐड किया है ताकि हमें इनकी ट्रिक के साथ साथ ये भी याद रहे कि ये किससे रिलेटेड ट्रिक है और ये सारे किसके नाटक हैं। क्योंकि कई बार ऐसा हो जाता है दोस्तों कि हमें ट्रिक याद रहती है और हम ये भूल जाते हैं कि ये किस लेखक की ट्रिक थी, इसलिए हमने अपनी ट्रिक में इनका नाम ऐड कर लिया है। तो सुरेंद्र से हो जाएगा लेखक का नाम सुरेंद्र वर्मा जी। द्रौपदी से याद रखेंगे द्रौपदी इनका नाटक, और से से याद रखेंगे सेतु बंधु। फिर नायक से याद रखेंगे नायक खलनायक विदूषक। सूर्य से याद रखेंगे सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक, और आठ से याद रखेंगे आठवां सर्ग। छोटे सैयद से याद रखेंगे छोटे सैयद बड़े सैयद। फिर एक दून से याद रखेंगे एक दूनी एक, में का कोई अर्थ नहीं होगा। फिर शकुंतला से याद रखेंगे शकुंतला की अंगूठी, और कैद किए से याद रखेंगे कैद हयात। तो एक बार इसे हम लोग और देख लेते हैं। तो सुरेंद्र द्रौपदी से नायक सूर्य आठ छोटे सैयद एक दून में शकुंतला को कैद किए। इस तरह से आप लोग इसे रिपीट करिएगा दोस्तों। हमें पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को ये बहुत अच्छे से याद हो जाएंगे।
तो आज की हमारी ये जानकारी और ट्रिक्स कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। अगर आप लोगों ने हमारे इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।